हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे। राधे राधे। तो कल का ब्लॉग जो था एंड कर दिया था मैंने, क्योंकि ब्लॉग बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, लेकिन घर के काम जो है एकदम भी ख़त्म नहीं होते, आपको पता ही है। तो कल जहाँ तक आपने देखा था उसी से आगे का ब्लॉग है ये। तो मैं ऊपर पर्दे फैला करके आई हूँ, सारे पर्दे धुल गए हैं हॉल के पूरे, कम से कम हॉल के ही बहुत सारे हो जाते। देखिए छः पर्दे हो जाते तो हाथ से धुलना थोड़ा मुश्किल हो जाता, लेकिन फिर भी मैंने धो डाले और बस उनको फैला करके आई हूँ। तो उसके बाद अभी बारी है बेसिन वेसिन की, ये सारे धुले जाएँगे। दो बेसिन हमारे यहाँ, एक बालकनी में छोटी, मतलब एक बालकनी में, एक अंदर गैलरी में। तो इन सबको धुल दूँगी अच्छे से। तो बस झाड़ू वगैरह हो चुकी थी, उसके बाद लगाऊँगी पोछा। और जितने भी फूल वगैरह थे ना, मतलब जितने भी प्लांटर वगैरह प्लास्टिक के रहते हैं, जो चीज़ें, जितनी भी झालर वगैरह सब कुछ मैंने धुल के बालकनी में सुखा रखी है। तो वो क्या है, सूख पाएँगी अब शाम तक। और इसीलिए पर्दे भी ना छत पे डाले हैं कि हर हाल में शाम तक छू सूख जाए। वो तो कहिए इत्तेफाक कि आज धूप जो है अच्छी निकली है तो मेरा काम जो है बन जाएगा, वरना बारिश ही होती रहती है इधर पे। तो फिर क्या होता है कि हमें हमें तो बस खूब अच्छे से आज फिनाइल उनाइल डाल के एकदम झकाझक सफाई हो जाएगी। तो बस ये सोफ़ा कवर कुछ भी अभी नहीं लगाऊँगी, क्योंकि मैं ना सब चीज़ों को सूखने का वेट कर रही हूँ। तब तक भी ये पोछा ओछा करने के बाद जाऊँगी सीधे नहाने, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा थकान लग रही है और अभी पूरे घर में ना पोछा तो लगाना ही लगाना है। तो पोछा ओछा लगा के फिर उसके बाद नहाऊँगी, तो पूजा पाठ होगा, सब चीज़ें होंगी। और जिस दिन क्लीनिंग करो ना, ख़ास तौर पे डीप क्लीनिंग महीने में एक दो बार तो हो ही जाती है पंद्रह पंद्रह दिन में। तो अब की बार थोड़ा सा जल्दी हो गई है, क्योंकि गणपति बप्पा आने वाले हैं तो उनकी वजह से पूरा घर सजाना है। और देख रहे हैं एक दिन पहले छठी थी, तो ये दही बड़े छठी के दिन मैंने बनाए थे, कान्हा जी की छठी के दिन। और तब कढ़ी भी बनाई गई थी, लेकिन क्या है हमारा व्रत था तो हम कुछ भी खा नहीं पाए थे। कढ़ी और कढ़ी ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और किनको किनको कढ़ी पसंद है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे लगता है सभी को पसंद होती है, इतनी स्वादिष्ट लगती ही है। तो कढ़ी फिर से मैंने बना ली और जल्दी जल्दी थोड़ा थोड़ा काम बीच में ना रसोई का भी निपटाते जा रही थी, खाने वाने का। तो बस यही था। और इस दही बड़े में डाल दूँगी मैं इमली की मीठी चटनी, जीरा भुना हुआ और लाल मिर्च। तो देख सकते हैं आज की हमारी जो थाली है बन करके तैयार है। कढ़ी के साथ में दही बड़े का स्वाद ही अलग है और साथ में है भिंडी की सब्जी। उसके बाद अभी थोड़ी देर के लिए मैं एक घंटे के लिए रेस्ट किया और मेरी आवाज़ पे मत जाइएगा, गला थोड़ा ठीक नहीं है फीवर की वजह से। तो एक घंटे के लिए मैं सो गई थी और उठी वही साढ़े तीन के लगभग उठी, क्योंकि बच्चे मेरे सवा तीन मतलब पौने तीन तक आते, तीन बजे तक। तो बस उठ करके मैंने खाना वाना दिया, फिर से मैं थोड़ा सा लेट गई, इतना थक गई थी कि मेरी आँखें एकदम से खुली नहीं रही थी, ये समझ लीजिए एकदम जान निकल रही थी।
ऐसा लग रहा था। और हस्बैंड जी ने बोला कि आज तुम्हें ही छोड़ने जाना है Kavya को ट्यूशन के लिए, तो फिर उनको करनी है नाइट ड्यूटी, इसलिए वो सोएंगे, तो वो भी एक ड्यूटी हो जाती है। तो पौने चार पे मैं निकलती हूँ, तो पौने चार पे ट्यूशन गई, ट्यूशन छोड़ के आई। अभी बस चार बीस का टाइम हो रहा है, तो चार बीस तक, चार पंद्रह तक मैं आ जाती हूँ वापस। तो बस वापस आने के बाद फिर पर्दे उठा के लाई फटाफट से ऊपर से और पर्दों को सेट करना चालू कर दिया, क्योंकि घर में पूजा हो या कुछ हो, त्यौहार हो, तो एकदम भी समझ लीजिए टाइम नहीं मिलता है। और मेरा घर आप देख रहे हैं कि इतने तीन तीन बच्चे हैं, बड़े बड़े, बड़े के अभी सब छोटे ही हैं देखा जाए तो। Kavya है साढ़े ग्यारह साल की, मतलब बारह की दिसंबर में होगी, और आरोही है साढ़े नौ साल की, दस की कंप्लीट नहीं हुई है अभी, और सिवाय चार साल के। तो तीनों बच्चे बहुत छोटे ही हैं, लेकिन फिर भी मेरा घर आपने देखा है कि बहुत ज़्यादा गंदा नहीं रहता है। मैं सब चीज़ों को व्यवस्थित करके रखती हूँ अपने तरीके से। तो बस यही एक कारण है कि मेरा घर हमेशा आपको साफ़ सुथरा दिखता होगा कि नहीं। तो अगर नहीं दिखता है ना तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे वो कहते हैं ना कि जो फीडबैक आपका देते रहे समय समय पर, जैसे मेरे पति देव है ना, मुझे मेरा फीडबैक देते रहते हैं। तो फीडबैकर बहुत बड़ी चीज़ होती है, बहुत अच्छी चीज़ होती है। लेकिन आज के समय में ना किसी को अगर आप फीडबैक दे दो ना, आप बोल दो कि आपके अंदर ये कमी है, तो इंसान क्या बुरा मान जाता है। लेकिन हमें ना बुरा नहीं मानना चाहिए। मैं खुद भी बुरा मान जाती हूँ, आपको बताऊँ, मैं अपने पतिदेव का बहुत ज़्यादा बुरा मान जाती हूँ। मेरी वो खिंचाई करते रहते हैं और मैं परेशान होती रहती हूँ। लेकिन बुरा नहीं मानना चाहिए, हमें अपने ना फीडबैक को ज़रूर समझना चाहिए। सबसे बड़ा शुभचिंतक ना हमारा फीडबैकर ही होता है, ये समझ लीजिए कि अगर कोई हमें हमारी कमी गिना रहा है, इसका मतलब हम उस कमी को जानने के बाद अपने अंदर सुधार लाएंगे, अपने अंदर एक बदलाव लाएंगे, तो वो सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो फाइनली यहाँ पर पर्दे जो है अच्छे से लग चुके हैं। तो अब बारी आ जाती है सोफ़ा कवर लगा दूँगी। और वैसे तो ना जिस दिन गणपति जी बप्पा बैठेंगे उस दिन मैं चेंज करूँगी, क्योंकि ये भी अभी अभी गणपति बप्पा को आने में कई दिन है, तब तक तो फिर से ही ये गंदा हो चुका होगा, तो इस वजह से तो इसको पूरा सेट कर दूँगी। लेकिन हाँ, अभी पूरे हॉल की जब क्लीनिंग हुई है तो इसको भी बस चेंज करना ज़रूरी ही ज़रूरी था। तो फाइनली कुल मिला के मेरा घर जो है एकदम सोने जैसा चमक चुका है, ये आप समझ लीजिए। बहुत ही मुझे एकदम सुकून मिल रहा था। और मैं इधर ना आठ दस दिन से सोच रही थी कि मुझे हॉल की क्लीनिंग करनी ही करनी है, लेकिन बस बच्चे बीमार होने के कारण पहले तो मैं बच्चों में लगी रही, फिर मैं खुद बीमार हो गई तो खुद में लगी रही, खुद भी पड़ी रही, ऐसे ही चलता रहा। और फिर भी आपने देखा है कि मेरे ब्लॉग एब्सेंट नहीं होते जल्दी, बराबर मैं ब्लॉग डालती रहती हूँ, कुछ ना कुछ शूट कर लेती हूँ। तो बस यही होता है कि कई बार अगर हम पंक्चुअलिटी से चलते रहें तो शायद भगवान हमारी सुन लेंगे, सब अच्छा होगा।
तो हमारे जीवन में ना पंचुअलिटी एक बहुत बड़ा मायने रखती है। तो आज अब मैं दिखा रही हूँ अपने हॉल का आपको फाइनल लुक। तो देख सकते हैं कि मेरा हॉल कितना अच्छा लग रहा है और अभी कुछ चीज़ें ना अभी सूख ही रही हैं, उनको मैं आराम से लगाऊँगी और कुछ चीज़ें और मुझे सजाने वाली हूँ। तो मैं सोच रही हूँ तभी मैं जब गणपति बप्पा की डेकोरेशन करूँगी ना तभी करूँगी। तो ये देखिए अभी टेबल ना उधर में नहीं डाला है क्योंकि टेबल इधर ही इसलिए पड़ा पड़ा हुआ है क्योंकि उसी के ऊपर मुझे गणपति बप्पा की डेकोरेशन करनी है। और पतिदेव बोल रहे थे कि चलो आज तुम सबको मैं दे देता हूँ पार्टी, क्योंकि क्या था इतना थक गए थे पूरे दिन, कहते ना पूरे दिन लेबरी की है आज बिना पैसे की, क्योंकि हम महिलाओं को ना कोई तनख्वाह नहीं मिलती है, लेकिन हाँ थोड़ा सा क्रेडिट और प्यार मिल जाता है अपने घर वालों से। तो बस उसी के सहारे हम पूरे लाइफ एक अच्छा मतलब अपने घर को सजाते और संवारते रहते हैं। बस गृह लक्ष्मी के कार्य यही होते हैं, इसीलिए गृह लक्ष्मी कहा जाता है हम सबको, क्योंकि हम अपने गृह को एक सुंदर सा प्यारा सा घर बना देते हैं। आ, कहते हैं ना मकान से घर बनना बन जाता है और बस यही है। तो हस्बैंड जी लेकर के आए थे गोलगप्पे छः बजे जब Kavya को छोड़ के आए ना उधर से, तो मटर ना दोपहर में उन्होंने ही गला दी थी कि नहीं आज शाम को गोलगप्पे खाए जाएँगे और बारिश बहुत चल रही है तो चटपटा खाने का मन कर ही रहा था, तो बाहर हम लोग खाते नहीं हैं, आपको मैंने पहले भी बताया है। तो बस घर पर हो गई थी गोलगप्पे बनाने की तैयारी, तो मैंने मटर घर पे बनाई, पानी तैयार किया, साथ में मीठी चटनी इमली की एक दिन पहले बनाई थी ना दही बड़े के लिए, वो प्याज दही सब चीज़ें ले लूँगी और बस हम लोग चलते हैं पार्टी करने के लिए। तो आप भी आ जाइए, आज तो मेरे पतिदेव ने मुझे पार्टी दे दी। और यहाँ पर ना गोलगप्पे बहुत सारे लाए गए हैं जो कि पेट भर के, मतलब तीन पैकेट लाए हैं सौ सौ वाले, तीन सौ हो गए सोचिए। तो इतने तो मैं खा नहीं पाऊँगी, तो बल्कि मैं उनको चिल्ला रही थी कि इतने क्यों लाए हो, नुकसान करेंगे। लेकिन ये कि जैसे पकौड़े वगैरह खाने से तो ये अच्छा है, पकौड़े मेरे घर में बिल्कुल नहीं बनते क्योंकि किसी को पसंद ही नहीं है, कोई बच्चे तक नहीं खाते हैं समझ लीजिए। तो बस गोलगप्पे ही आ गए हैं, तो चलिए इनको ही इंजॉय करेंगे अब हम लोग। तो हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लग, कैसी लगी है क्लीनिंग वीडियो, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप लोग कमेंट वमेंट तो करते ही नहीं है, तो प्लीज़ छोटा सा कमेंट कर दीजिएगा, प्यार भरा राधे राधे लिख दीजिएगा। तो मेरा चेहरा आपको उतरा उतरा लग रहा होगा क्योंकि मुझे ना बुखार चढ़ा हुआ था, लेकिन छोटा छोटा काम है जो करने ही पड़ते हैं, क्योंकि मेरे हस्बैंड जी को ना ना ही खाना बनाना आता है, ना ही कुछ ये मतलब किचन के काम उतने कर नहीं पाते कि अगर बीमार हो तो कर लें। तो चलिए यहाँ पर हम लोग देखिए फैमिली टाइम एंजॉय कर रहे हैं, गोलगप्पे एंजॉय कर रहे हैं। आप भी आइए, आपका welcome है। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल में न्यू तो सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे।